बंदा सिंग भादू ऐसे योधा हुए जिनोंने मुगलों के अजय होने के भ्रम को तोड़ा था वो मुगलों के खिलाब सभी लड़ाई जीते लेकिन 1715 मिनोंने आखली लड़ाई लड़ी बंदा सिंग भादूर का असली नाम लक्षमन दास था गुरू गोबिन सिंग नहीं उन्हें बंदा सिंग का नाम दिया था गुरू गोबिन सिंग की लक्षमन दास से मुलकात 3 सितंबर 1708 को महराष्ट के नादेड में गुदावनी नदी के किनारे हुई थी मुलकात के दोराल लक्षमन दास नोंने कई तरीकों से अपमानित करने की कोशिश की लेकिन उनकी किसी भी युकती का प्रभाव गुरु गोबिन सिंग पर नहीं पड़ा लक्षमन दास नों से काफे प्रभावित हुए और यहीं उन्होंने पहली बार स्वेम को गुरु गोबिन सिंग का खिदास कहा था